नमस्कार दोस्तो बेबी स्वेटर के सेकंड पार्ट को लेके मैं हाजिर हूँ तो पहले मैं थोड़ा सा बता दूँ कि ये स्वेटर न्यूबॉर्ण बेबी के लिए है मैंने साथ फंदे डाले थे दस नंबर की सलाई पे और इसे पाँच भागों में डिवाइड किया छे फंदे फ्रंट पे छे फंदे बॉडर पे साथ फंदे आस्तिन पे और अठारा फंदे बैक पे फिर यहां पे साथ फंदे आस्तिन पे और छे फंदे फ्रंट पे और छे फंदे बॉडर पे और एक एक फंदा हमारा दिवाइडर और दिवाइडर पे मैंने देखे 20 जाली बनाए तो एक साइड में 20 फंदे बढ़े और दूसरी साइड में 20 फंदे बढ़े जैसे की बैक में हमारे 40 फंदे बढ़े इस आस्तिन पे 7 फंदे थे 20 फंदे इदर से बढ़े तो 47 फंदे हो गए फ्रंट पे हमारे 6 फंदे थे 20 फंदे बढ़े तो 26 हो गए और 6 फंदे बॉर्डर के यानि 32 फंदे हो गए यहां पे और एक एक फंदे डिवाइडर पे है तो आप चाहिए तो बैक में रखे चाहिए आस्तिन पर रखे यह आपके उपर है तो सबसे पहले जब हम टॉप टू डाउन बनाते हैं यानि गले की तरफ से हम बनाते हैं तो सबसे पहले हम आस्तिन बनाते हैं फ्रंट और बैक नहीं बनाते हैं क्योंकि अगर हम यह पहले बनाएंगे तो हमें आस्तिन बनाने में बड़ी मुश्किल होगी तो मैंने एक आस्तिन को पहले बना लिया है और फिर मैं बुनते हुए देखिए इसे मैंने क्रोशे से सिलाई की है तो क्रोशे से सिलाई करने से ये फैदा होता है कि हमें थ्रड काटना नहीं पड़ता है तो मैंने सिलाई कर ली फिर मैं यहां तक बुनते हुए आ गई हूँ अब मैं आस्तिन के पास पहुँच गई हूँ मैंने सभी फंदो को एक सर्कूलर निडल में डाल दिया है इससे ये फैदा होगा कि फंदे गिरने का भैर नहीं रहेगा अब हम देखिया हमारा थ्रड यहां पर है हम सभी फंदो को सीधा बुनेंगे तो मैंने सभी फंदो को सीधा बुन लिया रॉंग साइट से हम सभी फंदो को उल्टा बुनेंगे तो मैंने दो लाइन कम्प्लीट कर लिया अब मैं इस डिजाइन को डालूंगी तो इसके लिए मैंने अपना सेकंडरी कलर अटैश कर लिया अब दूसरे करर के उन से हम तीन फंदा सीधा बुनेंगे एक दो तीन और चौते फंदे को स्लिप कर लेंगे तो इन ही चार फंदों को हमें पूरी सलाई में दूराना है तीन फंदा सीधा बुनेंगे और चौते फंदे को स्लिप कर लेंगे तीन फंदा सीधा और चौते फंदे को परल वाई स्लिप करना है तो इन ही चार फंदो को दूर आते हुए हम पूरी सलाई कम्प्लेट कर लेंगे अब हम रॉंग साइड में आ गए हैं तो पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे अब देखी यह दूसरे करण क्या था फंदा है तो इसे हम सीधा बनेंगे उन अपनी और जितने भी स्लिप कियो फंदे उसे स्लिप कर लेंगे स्लिप करने से पहले उन को हम अपनी तरफ कर लेंगे अब उन दूसरी और किया दूसरे करण वाले तीन फंदे इसे हम सीधा बनेंगे उन अपनी और करेंगे और स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी और बुने हुए फंदे सीधे उन अपनी और स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे अब दूसरे color के उनसे दो line बुनने के बाद फिर हम अपने primary color के उनसे बुनेंगे अब देखिए पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे और ये तीन फंदों में से ये जो दूसरा फंदा यानि बीच का फंदा है इसे हम slip करेंगे फिर तीन फंदा देखिए यह slip किया हुए फंदा उसके दोनों साइड वाले एक एक फंदे इन तीनों को हम सीधा बुनेंगे एक दो तीन और देखिए यह तीन बुने हुए फंदे में से यह बीच का फंदा है तो इसे हम slip करेंगे अब देखिए फंदे हम सीधे बुनेंगे एक दो तीन और फिर चौते फंदे को slip करेंगे फिर तीन फंदा सीधा एक यह देखिए फंदा वा फंदा और इसके दूनों साइड वाले फंदे इन तीन फंदों को हमें सीधा बुना है सीधा बुना, स्लिप किया फिर तीन फंदे सीधे स्लिप किया वे फंदा और उसके दोनों साइड वाले फंदे इन तीन फंदों को हमें सीधा बुनना है और बुने हुए तीन फंदों में से सेंटर फंदा यानि बीच का फंदा, दूसरा फंदा इसे हमें स्लिप करना है इस बात का हमें ध्यान रखना होगा दिजाइन बहुत ही आसान है और बेहत खुबसूरत बहुत ही उभर के आता है बहुत सुन्द लगता है इसे किसी भी बच्चो के स्वेटर में या लेडी स्वेटर में बनाएंगे बहुत ही अच्छा लाएगा चार फंदे का और चार लाइन का ये खुबसूरत सा डिजाइन है अब इस चौथे लाइन में देखे कितना सुन्द लाएगा कि अब हम आ जाते हैं रॉंग साइड में और ये देखे दिजाइन का ये चौथा लाइन है अब इस चौथे लाइन में हम सब्दों को जो पुने हुए पंद्रों है वो जो बुन वूए पंद्रों है सब्धी पंदों को हम उल्टा बुनेंगा सबी फंदों को हम उल्टा बुनेंगे चौथी लाइन में हम सबी फंदों को उल्टा बुन लेती हूं मैं फिर आपको दिखाते हूं तो चौती लाइन में मैंने सब भी फंदों को उल्टा भुण लिया अब हम फिर आ जाते हैं सामने की तरफ और अब हम अपने सेकेंडरी कलर से बुलेंगे एक कलर से दो लाइन भुलने के बाद फिर दूसरे कलर के उनसे दो लाइन भुलना है तो अब आँ पे design हमारा यही है बस थोड़ा सा जगा हमारा change हो जागा तो देखिए आप क्या करेंगे पहले फंदे को हम सीधा बुनेगे अब यह देखिए यह जो हमारा है इसको हमें slip करना जिस पर design बना है इसी को हमको slip करना है इसको slip किया, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, अब दे दिखें, इसको हमें slip करना है, फिर next तीन फंदो को सीधा भुनना है, एक, दो, तीन, चौता फंदा slip करेंगे पिर तीन फंदा सीधा एक, दो तीन चौता फंदा slip करेंगे पिर एक, दो deux syrup लइंगे यहां पर हम अपना तीस्रा line Kraft ही दूँरा रहा हैं देखें, आपक हैं धिस्रा line में भी हमने इस 바ंदे को स्लिप किया था इसे वापस हम स्लिप कर रहे हैं और यह तीन फंदे हमने बुने थे तो वापस हम इसे बुन रहे हैं पर इसे स्लिप किया फिर देखें तीन फंदे बुना था इसे वापस हम बुनेंगे सीधा करेंगे अब देखिए अब रांग साइड से हम स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करेंगे और बुने हुए फंदे को सीधा बुलेंगे एक, दू, तीन, उन अपनी और करेंगे, स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करेंगे, उन दूसरी और करेंगे, बुने हुए फंदे को सीधा, डिजाइन बहुत ही आसान है और बहुत कुछ रखेंगे, अब फिर हम अपने प्राइमरी कलर से बुनेंगे, तो तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे, यह स्लिप किया हुए फंदा, उसके दोनों साइड वाले फंदे, तीन फंदे को हम सीधा बुनेंगे, और डिजाइन के बीच वाले फंदे को हम स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, फिर बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे, तीन फंदा सीधा, और बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे, तो इन ही चार फंदों को दूर आते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे और रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे बुने हुए फंदे और स्लिप के हुए फंदे सभी फंदे हम उल्टा बुनेंगे जी फंदे हम एपने से कंडर से बुनेंगे तो ध्यान दिजेगा देखिए यह तीन फंदे बुनें गए हैं gjort है यह फंद श्लिप किया है तो इसे वापन करता है इन魏 चार फंदो को हमें पूरी स्लाइं में दोर आना है तीन फंदा सीधा चोथे फंदे को स्लिप करना है तीन फंदा सीधा चोथे फंदे को स्लिप करना है तो इन ही चार फंदों को दूराते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट करेंगे रॉंग साइट से बुने हुए फंदे सीधे बुले जाएंगे और slip किया हुआ फंदा slip कर लिया जाएगा slip करने से पहले उनको हमें अपनी तरफ करना है फिर तीन फंदे सीधे slip किया हुए फंदे को slip करना है उनको अपनी और करना है slip किया हुए फंदे को slip करना है फिर उन दूसरी और तीन फंदे सीधे इसी तरह करते हुए हमें पूरी लाइन कम्प्लीर करना है देखिए फ्रेंट्स तीन डिजाइन बन गया है और मैंने इसमें देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, तेरा डिजाइन डाले हैं तो तेरा डिजाइन डालके मैं आपको दिखाते हूँ एक ये फ्रेंट्स, तेरा डिजाइन कम्प्लीट हो गया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, और तेरा तेरा डिजाइन कम्प्लीट हो चुका है और इस समय इसकी लंबाई है लगबक साहे 10 इंच तो अब हम इसका बार्डर बनाएंगे तो बार्डर हमने उल्टा-उल्टा बुन के बनाया है तो पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे उन अपनी उर कर लेंगे और अब हमें बार्डर में चुकि इस पे 47 फंदे हैं तो हमें 7 फंदे गटाने होगे तो 2 फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए 2 का एक कर लेंगे तो हम कहीं कहीं तो हमें साथ फंदो को घटाना है, तो कहीं कहीं पे हम दो फंदो को एक साथ लेके और उल्टा बुन देंगे, तो यहां पे देखिए, एक फंदा यहां घटा, एक फंदा यहां घटा, इसी तरह थोड़ी थोड़ी दूर पे हमें दो दू का एक करना होगा. तो हमने साथ फंदे घटा दी जास्ट फंदा है जिस्ट इच्छ है इसे हम सीधा बंड़ें और अब हम दोनों तरफ से दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनके बॉर्डर कंप्लीट करेंगे तो यह हमारा दूसरा लाइन है और हम छे लाइन का बॉर्डर बनाएंगे छे लाइन हम दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनते हुए छे लाइन कंप्लीट करेंगे तो मैं आपको इतना बुनके यह टीन वैनाय सामने से थिवार उनल लोई तिनी यह हमारा चछटा लाइन तो चछटे लाइन में हम्लों के लिए मैं में प्रूल हुलो कि को लो, सब्सक्राइब और उल्ता हम के लिए में हम्लेताल स अंहें कर दो इना बहुत चांगे बहुत धीला रखना है दो दो फंदो को लेते जाएंगे और पुल्टा बुनते हुए दो का एक कर दो इसी तरह हम सारे फंदे क्लोज कर देगे तो देखिये फ्रेंड्स मैंने सभी फंदो को क्लोज कर दिया और बेबी फ्रेटर का आस्तिन प्यार है और कम्प्लीट होने के अब बाद इसकी लंबाई है लगबद 11 सवा ग्यारा इंच इसकी पूरी लंबाई है तो अब हमको बस इसकी सिलाई करने हैं